भारत में वैसे तो अनेकों मंदिर हैं, परन्तु कई मंदिर ऐसे हैं जो अपने रहस्यों को लेकर हमेशा चर्चित रहते हैं। उन्हीं मैसे पाँच ऐसे मंदिरों के रहस्य के बारे में आज के इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है विजय और आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर तहे दिल से स्वागत है। तो दोस्तों अगर आप सच में भगवान श्री कृष्ण के भक्त हैं तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए एवं कमेंट में एक बार लिख दीजिए जय श्री कृष्णा। पुत्र प्राप्ती के लिए माथा टेकने आते हैं। यह मंदिर उत्राखंड के चूडियाल गाउं में स्थित हैं। तो अगर आपको भी पुत्र की चाहत हैं तो इस मंदिर में एक बार जाकर माथा जरूर टेकें। दूसरा मंदिर है कामाख्या मंदिर। एक क्यावन शक्ती पीठों में से एक कामाख्या शक्ती पीठ पहुती प्रसित और चमतकारी शक्ती पीठ है। इस मंदिर में आपको देवी तुर्गा या माअंबे की मूर्ती चित्र दिखाई नहीं देगा। चमतकारों से भरी इस मंदिर में देवी की योनी की पूजा की जाती है। यह मंदिर आसाम के गुवाहाटी छेत्र में स्थित्थ है, तीसरा मंदिर है करणी माता मंदिर, यह एक प्रसिद्ध हिंदू मंदिर है, जो राजिस्थान के बीका निरजिले में स्थित्थ है, इस मंदिर में देवी करणी माता की मूर्थी स्थापित है, माता के इस मंदिर क चूहों का मंदिर भी कहा जाता है। इस मंदिर के अंदर इतने चूहे हैं कि आपको अपने पाउं को घसीट कर चलना पड़ेगा। यदि आपके पैरों के नीचे कोई चूहा आ जाता है तो इसे अप्शकुन माना जाता है। परन्तु अगर चूहा आपके पेरों के ऊपर से चला जाता है तो इसे शगुन माना जाता है और मा देवी की करपा आपर विद्मान होती है चौथा मंदिर है कन्या कुमारी देवी मंदिर कन्या कुमारी को भारत का निचला हिस्सा माना जाता है यहां समुत्र तट पर ही कुमारी देवी का मंदिर है यहां मा पार्वती के कन्या रूप को पूजा जाता है यह देश का एक मातर ऐसा मंदिर है जिसमें प्रवेश करने के लिए पुरुषों को कमर के उपर के कपड़े उतारने पड़ते हैं पौराणेक मा निताओं के अनुसार यहां पर देवी का विवाह संपन्ना होने के कारण बचे हुए दाल चावल, कंकर पत्थर बन गई थे पाचवा मंदिर है शनी सिगनापूर मंदिर वैसे तो भारत में सुर्व पुत्र शनी देव के कई मंदिर है परंतु उन्ही में से एक प्रसित्य मंदिर महाराश्टर के एहमद नगर जिले में स्थित शिगनापूर का शनी मंदिर है यहां भगवान शनी देव का खोज इतना ज्यादा है कि शहर के अधिकांश घरों में खिर्की दरवाजे और तिजोरी नहीं होती ऐसा इसलिए है क्योंकि यहां चोरी ही नहीं होती अगर कोई चोरी करने की कोशिश करता है तो शनी देव महाराज उसे स्वयम दंड देते हैं तो यह थे भारत के पांच रहसे मही मंदिर आप इन मंदिरों में से किस मंदिर में गए हैं कमेंट के माध्यम से हमें जरूर बताएं और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो ऐसी और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा जय श्री कृष्णा